तो दोस्तों आज आपको बताने वाले हैं यार क्लच कैसे चेंज होता है Washing machine में, जो है क्लच क्यों चेंज करना पड़ता है और क्या वजह रहती है कि क्लच को जो है आ, हमें चेंज करना पड़ता है और क्या खराबियाँ उसके अंदर आ जाती हैं। तो प्रोसेस को पूरा बताएंगे यार। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना यार। मैं आपका दोस्त आशीष आर्य और आप देख रहे हैं GHAR KA TECH XYZ। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले जो है यार ये हमने अपनी मशीन को जो डिसमेंटल कर लिया है क्योंकि क्लच का हमें पता है साउंड करने लगता है क्लच, और देखिए किस प्रकार से करता है वो।
ये आवाज़ आ रही है, ये फ्री हो गया।
तो अभी आप जो साउंड सुन रहे थे यार कटर कटर की ये जो साउंड है इस तरीके से करने लगता है। और हमने अभी जो है नया क्लच यहाँ पर लगा दिया है और इसकी सेटिंग करना ना यार सबसे ख़तरनाक होता है, यानी कि जो है इसकी सेटिंग करना ही सबसे जो इम्पोर्टेंट है इसमें, यही इसका वर्क है, यही इसकी जो है मेहनत है। तो अगर सेटिंग इसकी सही से नहीं बैठ पाती तो यार क्लच हमारा वर्क नहीं कर पाता। हमें लगता है कि नया क्लच भी हमारा जो है ख़राब है, कि भी आवाज़ करता है। और बहुत से जो है प्राइवेट में वर्क करते हैं, प्राइवेट लोग से यह सही करा लेते हैं, लेकिन उसके बाद भी जो है क्लच की सेटिंग सही नहीं बैठती और अब मशीन रेगुलर आवाज़ करती रहती है। तो क्लच चेंज कराते समय और क्लच चेंज करने से पहले हमें ये ज़रूर देखना चाहिए यार, ये जो बूस्ट मैं दिखा रहा था आपको पल्सेटर के बूस्ट होते हैं, ये जो है घिस जाते हैं। वो था पुराना वाला और यह है नया। देखिए नए में आपको दिख रहा है कितना जो है ये अपने को चौड़ा भी नहीं है, छोटा सा है बिल्कुल एकदम, और जो है कि पुराने वाले में काफ़ी घिस गया था, इसलिए जो है हमें इसे चेंज करना ज़रूरी होता है अगर ये घिसा हुआ है तो, क्योंकि अगर वर्क इतना सारा करा रहे हैं तो यार साथ में इतना सा वर्क नहीं कराया तो मशीन कहीं ना कहीं हमारी प्रॉब्लम करेगी। तो अभी हम जो है क्लच की सेटिंग कर चुके हैं, वो आपको बताऊँ किस तरीके से करनी होती है। फ़िलहाल हमारे पास जो है हमने जो ड्रम है उसे बाहर निकाला हुआ था और इसे चार सोकर से रुका होता है। देखिए जिस तरीके से चार सोकर हैं, इसे अंदर फिट करने के लिए कैसे फिट करते हैं ये भी तरीके आपको दिखाई जा रही है। देखिए वीडियो में पूरी तरीके से यह है क्लच को चारों को एक साथ छोड़ना होता है। देखिए एक अगर एक भी जो है आपका यहाँ पर सोकर रह गया बाहर को तो मशीन जो है सही से फिट नहीं हो पाती, इसलिए प्रॉपर तरीके से करने के बाद इसे हिला डुला कर देख लें ताकि अच्छे से पता लग जाए यार मशीन हमारी फिट हो चुकी है। अब इसके बाद हम इसका रखेंगे ऊपर से ड्रम। बाहर का जो था इनर टब, इनर टब होता है और आउटर टब, जो आउटर टब हमने पहले लगाया उसके बाद हमने इनर टब रख लिया है जिसके अंदर हमारे कपड़े घूमेंगे। देखिए किस तरीके से अंदर गंदा हो रखा है। जब हम क्लच चेंज करते हैं उसके साथ में यार ये नट जो कि हम डाल रहे हैं साथ में, ये भी जो है चेंज करते हैं तो काफ़ी बेहतर रहेगा, क्योंकि पुराना वाला खुलने में टूट भी जाता है अक्सर और ये मामूली सी बात है कि टूट जाएगा, तो इसलिए जो है साथ में नया वाला ज़रूर लगा दें ताकि क्लच आगे आगे परेशान ना करे। जिस तरीके से हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं किस तरीके से लगना है। उसके बाद इसे इसे गोटी की सहायता से इसे कसा जाता है ताकि अच्छे से कसा जाए। इसकी सेटिंग, मेन सेटिंग ये भी है। देखिए जिस तरीके से हमारे पास एक गोटी है, इसे जो है हम कस देंगे बहुत अच्छे तरीके से और जो है मशीन हमारी प्रॉपर वर्क करेगी, किसी तरीके की साउंड नहीं करेगी। और अंदर जो है हमने आपको बताया था कि अंदर की कुछ सेटिंग्स होती हैं, वो सेटिंग्स भी हम आपको बताएंगे अभी किस तरीके से होती है। और इसमें दो तीन जने मिलकर अगर करें तो यार अच्छे से जो है मशीन फिटिंग हो पाएगी। अकेले करेंगे तो थोड़ा प्रॉब्लम करता है। इस तरीके से इसे चेक कर लें मशीन को कि बराबर गैप वगैरह कहीं से रह तो नहीं रहा है। पल्सेटर को फिट कर लें, पल्सेटर को चेक कर लें, घुमा के देख लें किसी तरीके की कोई साउंड तो नहीं रही, किसी तरीके का कोई प्रॉब्लम तो नहीं करा। उसके बाद इसके स्क्रू को जो है अच्छे से यहाँ पर कस दें और कसने के बाद जो इस इंपॉर्टेंट है, इसकी कैप भी यहाँ पर ज़रूर लगा दें ऊपर से, जिससे कि कपड़े हमारे फटे नहीं। और ये ऊपर इसका आपका ड्रम का जो है कैप है वो भी फिट कर लें और पेज जो वगैरह आपने निकाले थे वो सब कुछ जो है दोबारा से लगा दें, फिट कर दें अच्छे तरीके से कि जो हमारे कुछ इंपॉर्टेंट वर्क होते हैं जो कि हमें करने होते हैं यार। अगर ये तरीके ये चीज़ें हम छोड़ दें बीच में तो हमारी मशीन जो है बहुत ही बेकार तरीके से काम करेगी। और इस तरीके की जो प्रॉब्लम्स हैं वो ज़्यादातर अगर सर्विस सेंटर से कराएँ तो यार बहुत ही अच्छा रहता है, बेटर रहता है कि आप इस तरीके का वर्क जो है सर्विस सेंटर से ही कराएँ। और देखिए पेज जो है इसमें मैं बता देता हूँ, पेज का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है यार। यहाँ पर गैप छोड़ छोड़ कर पेज लगे होते हैं, आप देख रहे हैं गैप छोड़ छोड़ के लगे हुए हैं। यहाँ पर पेज नहीं है और इस साइड में पेज है, इस साइड पेज नहीं है। फिर से मैं आपको दिखाऊंगा, देखिए इस साइड जो है हमारा पेज आ जाएगा, एक पेज, फिर एक पेज नहीं है। तो इस तरीके से गैप छूटे हुए हैं हर तरफ, चारों तरफ। मैंने ये चीज़ दिखा रही है, ये ज़रूरी नहीं है कि आप सारे पेज लगाएं, सारे पेज छोड़ दिए जाते हैं। आप आते हैं सेटिंग पर, तो जो एक क्लच है इसकी जो यहाँ से सेटिंग होती है ना पेज की, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है यार। हर चीज़ आपको वीडियो में नहीं बताई जा सकती, तो ये सेटिंग करना बहुत ज़रूरी है, यही बात मैं आपको बता देता हूँ। फिर भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हो तो यार मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट में आकर। इस ये सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ये पेज वाली सेटिंग जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी वजह से हमारा पूरा क्लच की सेटिंग बिगड़ जाती है, तो यहीं से ही सब कुछ सेट होता है। चलिए मिलते हैं अगले किसी अच्छे से वीडियो, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।